नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। पहले हमने जाना Technical Analysis कब करते हैं फंडामेंटल के ऊपर, फिर हमने जाना candlestick क्या होती हैं, ग्रीन कैंडल क्या होती है, रेड कैंडल क्या होती है, डोजी कैंडल क्या होती है, क्या वो सिग्निफाई सिग्निफाई करती है। उसके बाद हमने डबल कैंडल पैटर्न्स देखे जिसमें था bullish engulfing, bearish engulfing candle क्या होता है, क्या सिग्निफाई करती है। फिर हमने ट्रिपल कैंडल पैटर्न्स देखे जो कि थी मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार। आज हम देखेंगे Hammer कैंडल्स। Hammer कैंडल्स भी दो तरह की होती हैं, एक नॉर्मल Hammer और एक inverted hammer, और उसमें भी दो टाइप का डिवीज़न आ जाता है। बट आज हम देखेंगे बुलिश Hammer कैंडल्स को। Hammer कैंडल्स क्यों बनती है, क्या बनती हैं, वो जानेंगे। आप आ, मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, हाल फिलहाल में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री आप ले लीजिए, आज के टाइम में Hammer कैंडल्स की वो वैल्यू नहीं रह गई है जो पहले थी। ये उतना बहुत कुछ सिग्निफाई अब नहीं करती। टेक्निकल चार्ट्स पे टेक्निकल वैल्यूज़ भी इतनी नहीं है Hammer कैंडल्स की, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि क्या है, क्या वो सिग्निफाई करती है और क्या उनका मतलब होता है। आइए चलते हैं वाइट बोर्ड पे, देखते हैं क्या होती है Hammer कैंडल और किस तरह से बनती है। वाइट बोर्ड पे खोल लिया हमने, अगेंस्ट स्टार्टिंग पॉइंट हम सेम पचास कर लेंगे, नहीं है तो आप कोई भी रैंडम वैल्यू मान लीजिए। अगर हमारा जो स्टॉक है, पर्टिकुलर स्टॉक या इंडेक्स है, वो यहीं से स्टार्ट होता है और उसमें सेलिंग आती है, काफ़ी सेलिंग आती है, वो नीचे की तरफ जाता है, लेकिन उसमें बाइंग आ जाती है लास्ट के टाइम में और वो कुछ यहाँ इस तरह से क्लोज होता है। तो इस केस में अगर आप देखो तो ये हमारा ओपनिंग पॉइंट था, ये था हमारा लोएस्ट पॉइंट, यही था हमारा हाईएस्ट और यही था क्लोज। अगर आप ओ एच एल सी की तरह ड्रॉ करो तो आपको ये कैंडल इस तरह बन इस तरह बनती हुई दिखाई देगी और ये हो गई इसकी लेंथ। क्या ये Hammer की तरह दिख रही है? तो और आपने देखा ही होगा, नहीं तो हमारे घर में Hammer होती है घर के यूज़ के लिए। अब इसमें क्या है, यही इसका हाई है और यही इसका क्लोज है, राइट। और ये है इसका ओपनिंग पॉइंट और ये है इसका लोएस्ट पॉइंट। तो Hammer कैंडल्स की पहचान कैसे होती है कि इनकी बॉडी जो होती है, अगर उसको हम वो एक्स लेंथ की है, उसकी लेंथ हम मान लेते हैं कि एक्स है, तो जो तो जो विक है उसकी लेंथ होती है टू एक्स। अगर ये पाँच इसकी लेंथ है तो इसकी होगी दस, कुल मिला के पंद्रह। आप स्केल लेके नापना नहीं शुरू कर दोगे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कुछ कुछ इस तरह से होती है। कुछ कैंडल्स में ऊपर हल्की सी विक भी हो जाएगी, अगर इसमें विक भी हो जाती है तो ऐसी कोई बात नहीं है, ये तब भी Hammer कैंडल ही कहलाएगी। आइडियल कैंडल जो होती हैं वो इसी तरीके से बनती हैं। बहुत कम होता है कि आपको जो आप थ्योरी में पढ़ रहे हो वही प्रैक्टिकल आपको मिले, अब तक आपको अंदाज़ा लग गया होगा। सेम केस में inverted hammer कैंडल भी बन सकती है। अब ये कैंडल है, इसमें ओपनिंग नीचे है, क्लोज ऊपर है, तो इस कैंडल का कलर कैसे होगा? इस कैंडल का जो कलर होगा वो होगा ग्रीन। क्यों? क्योंकि ओपनिंग नीचे है। अगर कैंडल रेड भी बनती है तो भी अगर वो बुलिश कैंडल है, बुलिश Hammer Candle है, वो बुलिश रिवर्सल शो करती है तो भी फ़र्क नहीं पड़ता है। अब सेम एग्जांपल ले लेते हैं हम, जब रेड कैंडल बनेगी, रेड Hammer Candle बनेगी तब अगेन हम स्टार्टिंग पॉइंट सेम लेते हैं, यहीं से स्टार्ट हुआ, उसमें बहुत सारी सेलिंग आई, बहुत सारी सेलिंग आई, फिर लास्ट में जाके बाइंग आ गई, लेकिन जो था उसकी जो क्लोजिंग थी वो ऊपर से वो नीचे ही थी, जो ओपनिंग पॉइंट था वहाँ से नीचे थी। इस, अब इस तरह का आप देखोगे ये हो गया इसका ओपन, ये हो गया इसका क्लोजिंग पॉइंट, और यही ओपन जो था वही हाईएस्ट पॉइंट था, और ये हो गया लोएस्ट पॉइंट। तो अगर इसकी कैंडल मैं बनाऊंगा तो कुछ इस तरह से बनेगी, ये हो गई इसकी बॉडी और ये हो गई इसकी विक या शेडो। इस केस में ओपन जो है वो ऊपर की तरफ होगा और क्लोजिंग है नीचे की तरफ। जो ओपनिंग पॉइंट है वही हाईएस्ट पॉइंट है। इस कैंडल का जो कलर होगा वो होगा आपका रेड कलर का। इस तरह से कुछ Hammer कैंडल्स बनती हैं। सेम इसमें सिग्निफाई क्या हो रहा है, इसमें सिग्निफाई क्या हो रहा है कि ये जो पॉइंट है आप देख रहे हो, यहाँ पर बाइंग आ जा रही है, यहाँ पर बायर्स आ रहे हैं, यहाँ बुल्स आ रहे हैं, जिनको किसी कोई फंडामेंटल या कोई वैल्यू लग रही है कि इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू अच्छी हो गई है, फंडामेंटल वैल्यू अच्छी हो गई है, कोई भी ऐसा और पॉइंट है जहाँ से बाइंग आ जा रही है। विक को हम रिजेक्शन भी कहते हैं कि यहाँ से प्राइस यहाँ पे क्लोज होने को तैयार नहीं है, यहाँ से रिजेक्ट हो जा रहा है और बाइंग आ रही है और वो ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। सेम रेड कैंडल में भी है, सेम ग्रीन कैंडल में भी। अब इस केस में एक अलग तरह की कैंडल भी बन सकती है जिसको हम कहते हैं inverted hammer. Inverted hammer क्या होता है? पर्टिकुलर Hammer Candle को आप उल्टा कर दो। अगर इस कैंडल को हम इस तरह से ड्रॉ कर दें तो आपको लग रहा है कि ये इन्वर्टेड इन्वर्टेड Hammer है, बिल्कुल inverted hammer है। सेम ये ग्रीन भी, ये रेड भी हो सकती है, ग्रीन भी हो सकती है। दो कैंडल ड्रॉ कर लेते हैं साइड बाय साइड और कंपेयर कर लेंगे। अगेन अगर नीचे भी थोड़ा सा ऐसा विक निकला हुआ है तो ये मैटर नहीं करता है इतना, ठीक है। मान लेते हैं कि एक कैंडल रेड है और एक कैंडल ग्रीन है। अब ये ग्रीन और रेड कैंडल जो है वो क्या सिग्निफाई कर रही हैं आप ये देखोगे। अगर ये ग्रीन कैंडल है तो ओपनिंग उसकी हुई थी यहाँ नीचे, ओपनिंग हुई थी, काफ़ी बाइंग आई, फिर सेलिंग आई, नीचे की तरफ आया और क्लोजिंग जो थी यहाँ आई। सेम अगर रेड कैंडल बनेगी तो ओपनिंग थी यहाँ पे और काफ़ी बाइंग आई, उसमें प्राइस ऊपर गया लेकिन वो क्लोज हुआ नीचे। तो इस तरह से inverted hammer बनेगी। आज हम बात करते हैं bullish reversal hammer, bullish reversal candles के लिए, Hammer रिवर्सल कैंडल्स के लिए। तो उन दोनों केस में Hammer या inverted hammer सेम तरह से बिहेव करती हैं। कैंडल्स का कलर उतना मैटर नहीं करता है। हाँ, अगर ग्रीन हो तो वेल गुड, राइट। अब ये बुलिश, अ, रिवर्सल कैसे कहलाती हैं? अगर हम किसी डाउन ट्रेंड या डाउन मूव में हो, अगर मान लेते हैं हमारा स्टॉक का प्राइस जो है पर्टिकुलरली ऐसे मूव कर रहा है, तो यहाँ बनती है, लोग इसको भी प्ले, इस मूव को भी प्ले करना चाहते हैं शॉर्ट टर्म में, इस मूव को भी प्ले करना चाहते हैं शॉर्ट टर्म में। ये भी तो हाई है, यहाँ से यहाँ का भी स्विंग आ गया, राइट। पर पर्टिकुलरली अगर एक डाउन ट्रेंड में यहाँ पर एक Hammer Candle बनती है कुछ इस तरीके से, ठीक, या और, और लगा देते हैं, या इस तरह से एक Hammer Candle बनती है, तो इसको हम कहते हैं पोटेंशियली, हम जब वो डाउन ट्रेंड या डाउन मूव में होती है तो पोटेंशियली हम कहते हैं कि यहाँ से प्राइस रिकवर होके ऊपर जाने के प्रोबेबिलिटी है, चांसेस हैं। Technical Analysis हमको ये बताता है। तो वो Hammer कैंडल्स या Inverted Hammer Candles जो डाउन ट्रेंड में या डाउन मूव में बॉटम पे बनती है, सपोर्ट के आसपास बनती है, यहाँ पे सपोर्ट हो तो वेल गुड है, उस तरह की कैंडल्स को हम बुलिश कैंडल्स कहते हैं या बुलिश रिवर्सल कैंडल कहते हैं। वो Hammer हो सकती है या Inverted Hammer भी हो सकती है। अब चलते हैं हम चार्ट पे। हमने देख लिया कि किस तरह होता है। TrandingView के चार्ट पे चलेंगे और मैं आपको फिर अगेन बता रहा हूँ कि इन कैंडल्स की उतनी वैल्यू अब रह नहीं गई है, बट अगर आप वीकली बेसिस पे कैंडल्स देखोगे तो चाहे वो बुलिश, अ, एनगल्फिंग हो, बेरिश एनगल्फिंग हो, मॉर्निंग स्टार हो, इवनिंग स्टार हो या Hammer कैंडल्स हो, तब उनकी वैल्यू थोड़ी सी दिखती है, बाकियों की ज़्यादा दिखती है, Hammer कैंडल्स की बहुत कम दिखती है, बट हम आगे इस वीडियो में भी देखेंगे। चलते हैं TrandingView पे। TrandingView पे हमने खोल लिया रिलायंस का चार्ट। रिलायंस का चार्ट याद रखिए ये वीकली बेसिस है, यहाँ डब्ल्यू आपको दिख रहा होगा। अगर आपको नहीं पता आप यहाँ पे टाइम इंटरवल सिलेक्ट कर सकते हो, डेली मंथली कैसा भी। डेली कैंडल सिलेक्ट कर लिया है, मैं रिप्ले मोड में हूँ। अभी हम हैं 16 मार्च 2020 के पास। क्या आपको ये Hammer कैंडल दिख रही है? क्या इसकी जो लेंथ है, जो बॉडी की जो लेंथ है वो एक्स है, और क्या उसके जो विक की लेंथ है वो टू एक्स है? तो हाँ है। इस तरह से कुछ आपको Hammer कैंडल्स दिखाई देंगी। और Hammer कैंडल आप देखोगे एक पर्टिकुलर डाउन मूव में आपको नीचे दिखाई दे रही है, और आप इससे पिछला कैंडल भी देखोगे ना तो उसमें भी लंबी सी विक बनी हुई है जो रिजेक्शन डिनोट कर रही है कि यहाँ पर कोई बाइंग है, कोई सपोर्ट है, यहाँ पर बायर्स आ जा रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे डिमांड है। अब मैं इसको प्ले करता हूँ, वीकली बेसिस पर है तो वो कैंडल फॉर्म होगी दो तीन बार में, तो आप देखोगे एक ग्रीन कैंडल बनी है और उसके बाद उसने प्राइस ने उसने मूवमेंट किया है और प्राइस अप जाने लगा है। यहाँ पर हम वॉल्यूम का ज़रूर ध्यान रखते हैं। आप वॉल्यूम को इनेबल कर लीजिए, वॉल्यूम आपकी तरफ होना चाहिए। अगर वॉल्यूम आपकी तरफ है, आप देखोगे रेड रेड बार्स बन रही थी, अब ग्रीन बन गई, वॉल्यूम के साथ आपके साथ था, प्राइस में मूवमेंट आया और प्राइस ऊपर चला गया। अगर आपने ये मूव प्ले किया होता, ये वीकली बेसिस पे याद रखिए बहुत अच्छा स्विंग बन सकता था, बट अगेन कोई श्योर शॉर्ट तरीका नहीं है ये। ये हो गई हमारी Hammer कैंडल। ये Hammer कैंडल सीधी थी। अब चलते हैं Inverted Hammer Candle जो अगेन जो बॉटम पे बन रही है। दोनों हमने जाना कि दोनों बुलिश रिवर्सल हैं। सेकंड कैंडल में आते हैं। ये हमने खोल रखा है पिडलेट का चार्ट। पिडलेट के चार्ट हमने पहले भी देखा है, हमने ड्राइंग करके भी देखा था, पहले से ही मार्क लेवल है, उसको आप छोड़ भी दीजिए। अब आप देख रहे हो कि ये जो है कैंडल क्या है, Inverted Hammer है। मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ। अभी हम हैं 13 जून 2022 के आसपास, वीकली बेसिस है अगेन। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर अगर आप इस कैंडल, इन तीन कैंडल्स को पहचान चुके हो तो वेल गुड, आप इन तीन कैंडल्स को पहचान चुके हो तो भी वेल गुड। अब आप इस कैंडल के देखते हैं, इस कैंडल को हम आगे अब प्ले करेंगे।
सपोर्ट के पास ग्रीन कैंडल, फिर कॉन्फर्मेशन आई रेड कैंडल के साथ और प्राइस ने हल्का सा अप मूव करना शुरू किया। अब अगेन वॉल्यूम का साथ होना चाहिए। आप देख रहे हो कि जब ग्रीन कैंडल बनी थी तो वॉल्यूम अच्छी थी और आप इसको प्ले करोगे और आगे चल के देखोगे तो इसका प्राइस कहाँ जा रहा है। अगर आपने इस प्ले को किया होता तो आपको अच्छा स्विंग मिल जाता, आपको एक पॉजिटिव सिग्नल मिलता। तो अगेन Hammer Candle या Inverted Hammer Candle अगर डाउन मूव में बॉटम पे बनती है, सपोर्ट के आसपास बनती है, तो वो बुलिश रिवर्सल साइन होता है, ट्रेंड को रिवर्सल का साइन होता है या अप मूव या अप ट्रेंड का को डिनोट करता है। Hammer Candle का कलर बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं रखता है, वो रेड भी हो सकता है, ग्रीन भी हो सकता है अगर वो बॉटम पे बन रहा है तो। कैसा लगा वीडियो? ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। एग्जाम्पल अच्छे लगे हों तो लाइक शेयर करिएगा। अगली बार हम जानेंगे सेम कैंडल्स Hammer और Inverted Hammer के उनको क्या कहते हैं अगर वो अप मूव में टॉप पे बनते हैं और वो क्या डिनोट करते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।